आपके बाल बहुत तेजी से लंबे और घने होने लगेंगे। बस इस तरीके को अपना लें, कोई बताएगा नहीं आपको। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Roganusar में बहुत ही खास और बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ। जी हाँ दोस्तों, बाल इंसान की सुंदरता का अहम हिस्सा होते हैं। बालों को सही पोषण ना मिलने से बालों की लंबाई कम होती है और रूखे और बेजान बालों का असर बालों की लंबाई पर भी होता है। हर कोई चाहता है कि उनके बाल लंबे, घने और मुलायम रहें और जिसके लिए वे कई तरीके अपनाते हैं, जैसे हेयर स्पा, हेयर मसाज और ट्रीटमेंट, जिससे बालों को नुकसान पहुंचता है। महिलाओं में बालों को लंबा करने का बहुत ही चलन है। भारत ही नहीं, पूरे विश्व भर की महिलाएं बाल बढ़ाने के उपाय आजमाती रहती हैं। कुछ लड़कियां बाल बढ़ाने के उपाय आजमाती हैं, लेकिन क्या आपको तेजी से बाल बढ़ाने का तरीका पता है? कुछ महिलाएं कहती हैं कि उनके पास बाल लंबा करने की अचूक विधि है, लेकिन वो कौन सा तरीका है, क्योंकि वो कोई बताएगा नहीं। आज हम आपको ज़रूर बताएंगे, लेकिन इसके लिए आपको वीडियो पूरी देखनी होगी, क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपसे कोई भी खास जानकारी छूटे। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें।
दोस्तों, हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें, इससे हमारा मोटिवेशन अप होता है। साथ में चैनल को Subscribe कर दें और बेल आइकन दबाने के साथ ही ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें, ताकि जब भी मैं नए वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको आपके मोबाइल पर मिल जाए। इसके लिए ऑल नोटिफिकेशन को ज़रूर सेलेक्ट करें।
नंबर एक, विटामिन ई। जी हाँ दोस्तों, विटामिन ई और आवश्यक फैटी एसिड से समृद्ध होने के कारण विशेष रूप से ओमेगा नाइन फैटी एसिड अरंडी का तेल प्राकृतिक रूप से बालों को बढ़ाता है। जैसा कि यह तेल काफ़ी चिपचिपा होता है। अरंडी के तेल को बराबर मात्रा में नारियल, जैतून या बादाम के तेल के साथ मिलाएं। इससे बालों की जड़ें मजबूत होंगी और तीस से पैंतालीस मिनट तक छोड़ने के बाद अपने बालों को शैम्पू कर लें। नंबर दो, रीठा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको घने काले बालों का शौक है तो आंवला और रीठा का पाउडर लगाएं। आंवले के जूस को सप्ताह में एक बार बालों में लगाने से बाल तेजी से बढ़ने लगते हैं। आंवला खाना भी त्वचा और बालों के लिए बहुत ही उपयोगी होता है। नंबर तीन, जी हाँ दोस्तों, बालों में मालिश करने से रक्त का प्रवाह बढ़ता है और जिससे बालों के कूपों को बढ़ने में मदद मिलती है। इसके साथ ही आपके बालों को गर्म तेल के साथ सप्ताह में एक बार कंडीशनिंग जरूर करें। इससे आपके बालों में के तेल या कंडीशनर लगाएं। धीरे से अंगुलियों को घुमाते हुए अपने बालों में इससे मालिश करें और बालों को इसके बाद आधे घंटे के बाद लगभग बालों को साफ पानी से। नंबर चार, दही। दोस्तों, दही में दो नींबू निचोड़ का पेस्ट तैयार करें। इस पेस्ट को बालों की जड़ों पर लगाएं और पंद्रह मिनट तक मसाज करें। पेस्ट को एक से डेढ़ घंटे तक बालों में लगा रहने दें और इसके बाद हल्के गुनगुने पानी से बालों को धो लें। इससे बालों का रूखापन तो दूर होगा ही, साथ ही बालों की ग्रोथ भी बढ़ेगी। नंबर पाँच, नारियल तेल। दोस्तों, आप नारियल का दूध, सूखे नारियल के सफ़ेद हिस्से को अच्छे से कस करके निकाल लें। इस दूध में प्रोटीन, जिंक, विटामिन, आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो आपके बालों को बढ़ाने में खास भूमिका निभाते हैं। इस दूध को बालों में लगाकर एक घंटे के लिए आप छोड़ दें। इससे आपके बाल तेजी से लंबे और घने हो जाएंगे और उसके बाद बालों को अच्छे से शैम्पू कर लें।